अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, तो कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे और रोज़े के लिए उठ गए होंगे। अभी हुए हैं साढ़े तीन का टाइम हुआ है, मैं भी सहरी बनाने के लिए उठी हूँ। और मैं सहरी में क्या लेती हूँ आप लोगों के साथ मैं शेयर करती हूँ कि मैं सहरी में क्या लेती हूँ। वैसे तो मैं दो बजे की उठी हुई थी, तहज्जुद वगैरह पढ़ी है, नमाज़ वगैरह और कुरान वगैरह पढ़ रही थी। तो अब हो गया है साढ़े तीन का टाइम, क्योंकि सिर्फ मैं मुझे ही सहरी करनी है। और क्योंकि इनके बाबा की तबीयत ठीक नहीं है, इनके बाबा का छोटा सा एक्सीडेंट हो गया था, तो उसमें एंटीबायोटिक वगैरह चल रही है, उनकी बेड रेस्ट है, इस वजह से वो अभी रोज़ा नहीं रख रहे हैं। तो सिर्फ मैं ही रोज़ा रख रही हूँ, तो मैं और जहांगीर बाबा रखेंगे रोज़ा। इधर आएँ आप, इधर आएँ, इधर आएँ जहांगीर, इधर आप, सबको हाय बोलें, हाय बोले, सही सही से बोलें। ये रखें बैठ। आप भी रोज़ा रखेंगे? हाँ। आप रोज़े में क्या लेंगे? दूध लेंगे? हाँ। आपके लिए मैं बना के ला कराती हूँ दूध, ठीक है। और हम दोनों रखेंगे रोज़ा, ठीक है। और मैं क्या लेती हूँ सहरी में, तो वो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। आए चले देखते हैं।
मैं ले रही हूँ दो अंडे, इन्हें बॉयल करने के लिए रख दूँगी। सहरी में मैं दो अंडे बॉयल करके लेती हूँ। मेरी सहरी बहुत सिंपल सी होती है, मैं कोई पराठे वगैरह नहीं बनाती, मुझसे खाए नहीं जाते पराठे, इसलिए आप भी सहरी में अंडे ले सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आप समझें कि गर्मी लगेगी, प्यास लगेगी, भूख लगने लगेगी, तो बिल्कुल ऐसा नहीं है, क्योंकि अंडे जो होते हैं वो ग़िज़ाइयत से भरपूर होते हैं, प्रोटीन इसमें पाया जाता है, क्योंकि हमारी बॉडी को रोज़ाना के हिसाब से प्रोटीन की ज़रूरत होती है, तो आप सहरी में अंडे ले सकते हैं। और अगर हम सहरी में पराठे खाते हैं, एक से डेढ़ पराठा खाते हैं, तो हमारा पेट तो भर जाएगा, लेकिन वो जैसे ही हम रोटी को कंज्यूम करते हैं उसमें कार्बोहाइड्रेट होता है, वो शुगर में जाके कन्वर्ट हो जाती है और शुगर जो है वो भूख को इन्हेंस कर देती है, बढ़ा देती है। तो आपने देखा होगा चार पाँच घंटे के बाद हमें फिर से भूख लगने लग जाती है। क्यों? वो इसी वजह से कि जैसे ही वो शुगर में कन्वर्ट होती है तो वो भूख को बढ़ाने लगती है। तो इसलिए उस वक़्त तो हमारा पेट भरा भरा लगता है, लेकिन उसका कोई फ़ायदा नहीं है। रोटी के अंदर इतनी ताकत नहीं होती, इतने विटामिन्स कम क्वांटिटी में होती है विटामिन्स। तो आप जैसे प्रोटीन लेंगे, प्रोटीन हमारी बॉडी को रोज़ाना के हिसाब से चाहिए होता है। तो आप दो अंडे ले सकते हैं सहरी में, ताकि आपका पूरा रोज़ा अच्छे से गुज़रे, पूरा दिन अच्छे से गुज़रे। और एक गिलास दूध लिया है मैंने, जो आपको पता है दूध में भी बहुत ज़्यादा मिकदार में प्रोटीन पाया जाता है, प्रोटीन से भरपूर होता है। तो मैं एक गिलास का मिल्क शेक बनाऊंगी। तो एक गिलास आप मिल्क शेक ले सकते हैं, दो अंडे ले सकते हैं। इस तरह की सहरी करके देखें, आप ख़ुद बोलेंगे कि आपका पूरा दिन, पूरा रोज़ा कितना बेहतरीन गुज़रा है। मैंने छः सात बादाम भिगो दिए थे, जो कि अब मैं इसके ऊपर का पार्ट्स हटा के इसको छील के उसमें ऐड कर दूँगी ब्लेंडर में। और इसके अंदर मैं डालूँगी चार पांच खजूरें, चार खजूरें सॉरी चार खजूरें ऐड करूँगी। चीनी का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना है, चीनी पॉइज़न है, चीनी से एजिंग प्रोसेस भी बढ़ जाता है और चीनी वेट गेन भी करती है, चीनी और बहुत सारे ख़राब काम करती है। इसी वजह से चीनी से तो बचें, चीनी को कट ऑफ करें बिल्कुल। तो इसमें मैं चार खजूरें ऐड करूँगी। नेचुरल स्वीटनेस की तरफ आएँ और जो खजूरें होती हैं वो पोटेशियम से भरपूर होती हैं, ज़िंक से भरपूर होती हैं, विटामिन्स बहुत होते हैं उसके अंदर, फास्फोरस होती है होता है। तो आप खजूरें, ये मैंने ईरानी खजूरें इस्तेमाल कर रही हूँ। ईरानी खजूरें बहुत सॉफ्ट होती हैं, उसके बीज जल्दी से निकल जाते हैं। मेरे हाथ में मोबाइल था, मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रही थी, तो मुझे बहुत मसला हो रहा था वीडियो बनाने में। एक ही हाथ से मैंने वीडियो भी बनाई है और एक हाथ से काम करके भी दिखा रही हूँ मैं आपको ना सारा। तो एक हाथ से मैंने अभी इसमें से वो निकालूंगी मैं इसके बीज खजूरों के। तो खजूर कहते हैं कि खजूर सहरी में भी खजूर का इस्तेमाल करें और अफ़तार टाइम पे भी खजूर का इस्तेमाल करें। ये सुन्नत मुबारक है, सुन्नत रसूल है। तो सुन्नत की सुन्नत भी अदा हो जाएगी और ताकत भी मिलेगी। और एक खजूर एक रोटी की ताकत रखती है। रोटी तो हमारा पेट भर देती है, लेकिन इससे पेट नहीं भरेगा खजूर से। लेकिन ग़िज़ाइयत और ताकत जो रोटी में पाई जाती है उससे ज़्यादा इसकी ताकत है एक खजूर की। तो जब हम ये इसमें मैं ऐड करूँगी, ये इतना थिक गिलास बनता है मिल्क शेक का कि आप ख़ुद कहेंगे आपका पेट भर जाएगा। और दो अंडे खा के और एक गिलास मिल्क शेक पी के ये बहुत ज़्यादा हैवी हो जाता है एकदम से। इनफ है ये सहरी, आप करके देखें, आपका पूरा रमज़ान अच्छा गुजरेगा, पूरा दिन अच्छा गुजरेगा। एक बार मेरे कहने पे इस तरह की सहरी करके देखें आप।
और और मुझे ज़रूर बताइएगा इस तरह की सहरी करने के बाद कमेंट्स कीजिएगा कि आपका रमज़ान और आपका रोज़ा किस तरह गुज़रा, कैसा सारा दिन गुज़रा। तो इस तरह से हेल्दी फ़ूड खाएं ताकि आपका चेहरा भी ग्लो करे, क्योंकि रमज़ान के बाद ईद का इवेंट आ जाता है, सबसे मुलाकातें होती हैं, सबसे मिलना जुलना होता है, तो अच्छे से नज़र आएँ, खूबसूरत नज़र आएँ और चेहरा ग्लो करे, खूबसूरत नज़र आए। तो इस तरह से हेल्दी फ़ूड खाएं, अपना ख़याल रखें, तली हुई चीज़ों से बचें ताकि रमज़ान में इबादत भी अच्छे से करें, बीमार ना हों और रोज़े भी मिस ना हों। तो मैं इसी तरह से अपनी सहरी करती हूँ और मुझे ये भी बताइएगा मैसेज करके कि आपको मेरी सहरी कैसी लगी। तली हुई चीज़ों से फेस पे पिंपल आना शुरू हो जाते हैं, एक्नी हो जाती है ज़्यादा तली हुई चीज़ों का इस्तेमाल किया जाए तो। तो और वैसे ही रमज़ान के बाद ईद का इवेंट होता है और फिर हमारे फेस पे पिंपल्स निकल आएँ, डार्क स्पॉट्स हो जाएं, तो फिर वो फेस बुरा बुरा सा लगने लगता है। इसलिए ये हेल्दी फूड खाएं। बार बार मैं अपनी वीडियो में इसलिए ये कहती हूँ। और चीनी का भी बिल्कुल भी इस्तेमाल ना करें, शुगर को कट ऑफ करें अपनी लाइफ से। ये भी बहुत ख़तरनाक डेंजर पॉइज़न है ये, तो स्लो पॉइज़न भी कहते हैं इसको, शुगर को स्लो पॉइज़न भी कहा जाता है। तो शुगर को तो बिल्कुल भी अपनी लाइफ से अपनी लाइफ से कट ऑफ कर दें, रमज़ान में भी और रमज़ान के बाद भी। मिल्क शेक तैयार हो गया है और आप देख सकते हैं कितना थिक बना है और पीने में बहुत टेस्टी होता है ये, क्योंकि जब बादाम और इसमें खजूरें डलती हैं तो ये थिक हो जाता है और जब आप पियेंगे तो एक गिलास में आप फुल हो जाएंगे, आपका पेट फुल हो जाएगा। दो अंडे एक गिलास मिल्क शेक खजूर में, ज़बरदस्त ये सहरी है। आप इस तरह से मेरे कहने पे एक बार सहरी करें और फिर पूरा दिन गुजार के देखें, आप ख़ुद बोलेंगे कि कितनी ज़बरदस्त दिन गुजरा है आपका। तो मेरी सहरी हो गई है रेडी, मैं करूँगी सहरी। और आप लोगों से एक और बात कहना चाहूँगी, आजकल एक ट्रेंड निकला हुआ है यूट्यूब पर कि उम्दा उम्दा खाने दिखाए जा रहे हैं, बड़े बड़े दस्तरखान लगाए जा रहे हैं सहरी और अफ्तार टाइम पर। तो खुदारा ऐसा बिल्कुल ना करें, क्योंकि इससे लोगों की दिल आज़ारी हो रही है, जो गरीब लोग हैं उनकी दिल आज़ारी हो रही है, क्योंकि वो भी सोचते हैं अल्लाह ताला हमें भी देता है तो हम भी अपने बच्चों के लिए इसी तरह से ख़ूबसूरत दस्तरखान लगाते, इसी तरह से सहरी अफ्तार का इंतज़ाम करते। तो ऐसा ना करें। आपको मालूम है हमारे मुल्क के पाकिस्तान में कितनी गुर्बत है और कितनी महंगाई हो गई है। तो इस तरह से हर किसी की पहुंच में नहीं है इतने बड़े बड़े दस्तरखान। तो इस चीज़ से बचें, अपने भी मैदों को सही रखें, अपने अपनी तबीयत भी ख़राब होने से बचाएं इतने बड़े दस्तरखान लगाने से, और दूसरों की भी दिल आज़ारी नहीं करें। इस चीज़ का ख़ास ख़याल रखें रमज़ान में। मैं उन तमाम यूट्यूबर्स से कहना चाहती हूँ जो इस तरह के दस्तरखान लगा लगा के लोगों को, गरीब आवाम को दिखा रहे हैं, इस तरह बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। और जो रमज़ान है वो खाने पीने के लिए नहीं आया है, इबादत के लिए आया है। तो उसमें इबादतें करें, खूब खूब अल्लाह को राज़ी करें, ना कि खाने पीने की चीज़ें दिखा दिखा के लोगों की दिल आज़ारी करें। इस जार में मैंने काली मिर्चें और नमक दोनों को ऐड करके मिक्स करके साथ ही रखा हुआ। अलग अलग मैंने जार नहीं बनाए, एक ही में मैं दोनों चीज़ें ऐड करके रख देती हूँ। और आप क्या सहरी में लेते हैं मुझे मैसेज करके बताइएगा ज़रूर कि आप सहरी में क्या खाना पसंद करते हैं, और ये भी बताइएगा कि मेरी सहरी आपको कैसी लगी आज की। और इस तरह से मेरे एक मशवरे पे एक बार आप इस तरह सहरी करके देखें और फिर मुझे बताएं सारा दिन आपका कैसा गुज़रा।
तो व्यूअर्स सहरी हो गई है कंप्लीट। अब मिलते हैं क्योंकि अजानें होने का टाइम हो रहा है, अजानें करीब दूर दूर से अजानों की आवाज़ें आ रही हैं। तो अब मैं मिलती हूँ आप लोगों से अफ्तारी पे, और अफ्तारी में क्या होगा वो मैं आपको दिखाऊंगी इंशाल्लाह। तो अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखिएगा, मुझे भी अपनी बहुत सारी दुआओं में याद रखिएगा और अच्छा सा कमेंट्स कीजिएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी, सहरी कैसी लगी मेरी। तो मिलती हूँ सॉरी उसमें अफ्तारी पे। चलें, अल्लाह हाफिज़।